वहीं आगे बढ़ते हैं, कांग्रेस की बात करें तो राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह दौरा करने वाले हैं। Madhya Pradesh की 230 विधानसभाओं का दौरा दिग्विजय सिंह करने वाले हैं। 17 फरवरी से दिग्विजय सिंह विधानसभा क्षेत्रों का दौरा करते नजर आएंगे। वहीं आपको बता दें कि भोपाल विधानसभा क्षेत्र से उनके इस दौरे की शुरुआत होगी। हर विधानसभा क्षेत्र जाकर दिग्विजय कांग्रेस के लिए माहौल बनाते नजर आएंगे। Madhya Pradesh में बीजेपी सरकार को घेरने की रणनीति बनाई जा रही है और ऐसे में दिग्विजय सिंह अब पूरे Madhya Pradesh का दौरा चुनाव से पहले करने वाले।
सत्रह तारीख से माननीय दिग्विजय सिंह जी बैरसिया और गोविंदपुरा दो विधानसभा क्षेत्रों में सेक्टर, मंडल और ब्लॉक अध्यक्षों की मीटिंग लेंगे। उसके बाद कार्यकर्ताओं की बैठक लेंगे। हम अपना संगठन पूरे राज्य में बना चुके हैं और संगठन अब कदमताल कर रहा है। इसके बाद पूरा संगठन चुनाव आते ही और उसके पहले पूरी मैदानी जंग में जाने के लिए तैयार है। ये पहली बार है इन 20 सालों में जबकि हम बहुत बड़े संगठन के साथ बीजेपी से लड़ाई लड़ने के लिए जा रहे हैं।
चलिए इस खबर पर हमारे साथ executive editor Manoj Saini live जुड़ गए, उनका रुख कर लेते हैं। मनोज जी, अभी हमने देखा राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा निकाली, बीजेपी विकास यात्रा निकाल ही रही है और अब दिग्गी राजा भी यात्रा लेकर निकलने वाले हैं, हर विधानसभा क्षेत्र पहुंचेंगे और मुद्दा यही रहेगा कि कैसे जनता को जोड़े कांग्रेस से और कार्यकर्ताओं को जोड़े पार्टी से।
देखिए, दिग्विजय सिंह ने एक कार्यक्रम के दौरान ये कहा था, जिसमें अरुण यादव भी मौजूद थे, और उन्होंने ये कहा था, खरगोन के आसपास एक कार्यक्रम के दौरान ये कहा था कि ये वो वर्ष है कि 2023 में यदि हमारी वापसी नहीं होती है तो आप समझना फिर कांग्रेस की वापसी बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
हम्म,
और एक बड़े रणनीतिकार के रूप में जाने जाते दोनों नेता दिग्विजय सिंह और कमलनाथ जी बड़े नजदीक। हालांकि इस बीच में कई तरह की चर्चाएं चलती, खबर ये भी थी कि दिग्विजय सिंह शायद Madhya Pradesh की राजनीति से केंद्र की तरफ ज्यादा जा रहा है, जैसे ही भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ पूरा समय चले। लेकिन नर्मदा यात्रा के दौरान जब उन्होंने नर्मदा की परिक्रमा की थी, उसके बाद 2018 के चुनाव हुए और एक अच्छा परिणाम कांग्रेस के पक्ष में आया, बल्कि सरकार भी बनी। अब फिर एक बार तैयारी है, बातें चलती रहती है राजनीति में, सियासत में, लेकिन वो एक ऐसे रणनीतिकार भी है और ऐसा उनका वर्चस्व जरूर है कांग्रेस कार्यकर्ताओं के बीच में, जहां ऊर्जा भरने की जरूरत होती है तो दिग्विजय सिंह का नाम सबसे ऊपर आता है। तो हमें लगता है फिर एक बार वो मैदानी तौर पर नजर आएंगे और जो सक्रियता Madhya Pradesh में अब उनकी बढ़ने वाली, जैसा आज कहा गया मुकेश नायक की तरफ से बाकायदा बैठक भी हुई है, तो ये समझ आ रहा है कि 2023।
बिल्कुल
का चुनाव करो या मरो जैसा है भारतीय कांग्रेस के लिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी भी अपनी तैयारियों में लगी है। पर दिग्विजय सिंह का आना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए ये कहा भी जाता है कि बीजेपी ये चाहती कि दिग्विजय सिंह यदि फील्ड में दिखते हैं तो फिर उनको उनको घेरने का मौका मिल जाता है। तो कई तरह की चीजें इस पूरी यात्रा के दौरान दिखाई देगी, पर इतना जरूर है कि अब कांग्रेस ने अपने संगठन को मजबूत करते हुए भारतीय जनता पार्टी के संगठन से लड़ाई लड़ने का मन बना लिया है और उसी तैयारी के साथ चाहे दिग्विजय सिंह हो, चाहे कमलनाथ हो या बाकी लीडर हो, एकजुटता का परिचय देते हुए आगे बढ़ने की तैयारी में जो मुश्किल बढ़ाएंगी भारतीय जनता पार्टी।
बिल्कुल सही कहा मनोज जी, आपने एकजुटता का जिक्र किया है और शायद इसी के दम पर 2018 में कांग्रेस ने जीत भी दर्ज की थी। और ऐसे में देखा जाएगा कि आने वाले समय में दिग्गी राजा जब मैदान में उतरेंगे तो इसका क्या खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को भुगतना पड़ेगा। फिलहाल बहुत धन्यवाद आपका तमाम बातचीत के लिए।